So hello everyone welcome to my new video so friends आज का जो मेरा वीडियो होने वाला है वो आपको थंबनेल देख के पता चल ही चुका होगा कि हमारा आज का वीडियो क्या होने वाला है। सो, उससे पहले thank to all my friends क्योंकि आपने मेरे थ्री के की फैमिली जो है वो कंप्लीट करवा दी है। तो काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि आपने इतनी जल्दी जो है मेरे थ्री के की फैमिली जो है कंप्लीट करवा दी है और काफ़ी अच्छा आपका सपोर्ट आ रहा है मुझे। सो फ्रेंड्स सो इसी खुशी में मैं जो है पौंड मंगवा रहा हूँ। मैंने वैसे पौंड की बात काफ़ी लेट की हुई थी बट अब पौंड जो है वो जल्दी ही आ रहा है। पाँच छः दिनों में हमारे घर पर पौंड जो है हमारा आ जाएगा। मेरा काफ़ी ज़्यादा खुश खुश हूँ क्योंकि मुझे इतना बड़ा पौंड रखने के शुरू से ही काफ़ी ज़्यादा मेरा मतलब आप सोच सकते हो मेरा ड्रीम था एक जो आज ट्रू हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा खुशी मुझे हो रही है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बड़ा जब हमारा पौंड आएगा तो उसमें हमारे काफ़ी ज़्यादा फ़िश और काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े फ़िश उसमें आएँगे तो कितने ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो वो आ रहा है पाँच या छः दिन बाद वो यहाँ पे आ जाएगा तो आपको मैं दिखाऊँगा। सो इस फ़िश टैंक से हम सभी फ़िश को निकाल देंगे यहाँ पे, सिर्फ यहाँ पे हमारे रहेंगे जो हमारे जाइंट गोरामी है वो रहेगी यहाँ पे और हमारे पैरेट और हमारे ऑस्कर फ़िश यहीं पे रहेंगे। तब तक ये काफ़ी बड़े नहीं हो जाते हैं क्योंकि अभी आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं और दूसरे ऑस्कर हमारे वो भी काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं। तो यहाँ पर ये आराम से रह लेंगे और बाकी जो हमारे फ़िश है वो जाएंगे हमारे पॉन्ड में। और ये हमारे जो आपको कलर टेट्रास दिख रहे हैं, गोरामिस दिख रही हैं, सो इनको हम कर देंगे मोलिस के बेबीज़ के साथ शिफ्ट। आपने देखा होगा कितने ज़्यादा भी बड़े हो चुके हैं, मैं आपको दिखाऊंगा अभी। और हमारे शार्क्स वगैरह सभी वहाँ चले जाएंगे और हम जो है न्यू कोइज भी लाएंगे, आप देख सकते हो इस टाइप के। सो मैं थोड़े इम्पोर्टेड वाले मंगवाऊंगा इस इस टाइम पे क्योंकि मैं पिछली बार आप देख सकते हो जो हमारी यहाँ की या इंडियन ब्रीड है वही मैं लेकर आया हूँ, बट अब मैं जापानीज़ कोई जो है वो मंगवाऊंगा अगर आ सकते हैं तो। बट आप देख सकते हो ये भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर हो चुका है, बट उनका कलर काफ़ी ज़्यादा सुंदर होता है और वो काफ़ी ज़्यादा बड़े भी हो जाते हैं। अगर वो यहाँ तक आएंगे फ़िश तो मैं वो मंगवाऊंगा। और आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारे फ़िश है कितने ज़्यादा हेल्दी हैं। सो अभी ये सभी जो है पॉन्ड में जाने वाले हैं तो काफ़ी जल्दी यहाँ का जो टैंक है बिल्कुल खाली हो जाएगा। सिर्फ इसमें हमारे पाँच या छः फ़िश जो एग्रेसिव फ़िश हैं वही बचेंगे, तो हम इसको बना देंगे फिर मॉन्स्टर टैंक। तो इसमें आ जाएंगे हमारे सभी मॉन्स्टर्स। सो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा जो ओस्कर का टैंक है और जो हमारा मोली का टैंक है उसमें हम क्या चेंज करने वाले हैं जब पूल आएगा, क्योंकि हमने आपको इस टैंक का बता दिया है कि जब पूल आने वाला है पाँच या छः दिनों में तो इसको हम किस हिसाब से एडजस्ट करेंगे। अब हमारा चलते हैं मोलिस की फ्राइज़ की तरफ कि उनका टैंक कैसे करेंगे या फिर उनका टैंक कहाँ रखेंगे या फिर उनको शिफ्ट करेंगे या नहीं करेंगे। तो चलिए उनको भी दिखाता हूँ मैं आपको।
सो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको एक भी हमारा जो मोली का फ्राई है वो दिखाई नहीं दे रहा होगा। रीज़न ये है कि हमारा जो यहाँ पे हीटर था इसको किसी ने बंद कर दिया था और वाटर जो है बिल्कुल लो टेम्परेचर पे आ चुका है। आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा ठंडा यहाँ पे पानी जो है हो चुका है और ये बेचारे बेबीज़ जो है आप देख सकते हो इनको यहाँ पे नीचे आके बैठ चुके हैं। कुछ इनमें स्विम कर रहे हैं अच्छे से बच बट कुछ की जो है डेथ हो चुकी है, आपको यहाँ दिख, दिख रहा होगा। तो यार इतने ज़्यादा बड़े हो चुके थे, इतने ज़्यादा अच्छे लग रहे थे अब, और इनकी यहाँ पे ऐसे इस तरह से डेथ हो गई है। आप देख सकते हो यहाँ पे मूवमेंट कर रहे हैं बट वाटर जो है काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो चुका है, जिसकी वजह से इनके साथ ऐसा हो गया है। बट अब मैंने हीटर जो है जैसे ही ऑन किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने जो मूवमेंट करना स्टार्ट कर दिया है। सो इनमें कुछ जो है वो बिल्कुल ही आप देख सकते हो यहाँ पे वो आपको वहाँ पे दिखाई दे रहा होगा फ़िल्टर के साथ आपको एक बेबी, तो ये बिल्कुल ही शायद मर चुका है और यहाँ पे एक ये मर चुका है, बाकी सभी ज़िंदा हैं और ठीक हो जाएंगे। बट यार पता नहीं किसने हीटर बंद कर दिया था जिसकी वजह से ये हो चुका है। और आप देख सकते हो इनके कितने ज़्यादा कलर प्यारे आ चुके हैं। सो अभी देखता हूँ मैं कौन कौन से ठीक हैं, बट मुझे दिखाई दे रहे हैं कि तीन चार जो इनमें उनकी डेथ हो चुकी है। सो इनको निकालना पड़ेगा यहाँ से। सो अभी देख लेता हूँ मैं थोड़े टाइम तक कि कौन कौन यहाँ पे बचा हुआ है, फिर उसके बाद जो है हम यहाँ से इन बेबीज़ को जो इनकी डेथ होगी उनको निकाल लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा बुरा हो गया यार फ्रेंड्स ये, क्योंकि आज मैं काफ़ी ज़्यादा खुश था वैसे, क्योंकि जो मेरा पूल था वो आ रहा था, बट यहाँ पे एक Sad News आ चुकी है फ्रेंड्स। सब तो देखते हैं, वैसे तो अभी मुझे सभी ठीक रख रहे हैं, वो भी मूवमेंट कर रहा है धीरे धीरे, आपको दिख रहा होगा। सो देखते हैं अभी कौन कौन से यहाँ पे ज़िंदा हैं। वैसे ज़िंदा सभी हैं, बट जब वाटर टेम्परेचर लो हो गया था जिसकी वजह से ये भी आप देख सकते हो सेटल यहाँ पे सेटल डाउन हो चुके थे, बट अब यहाँ पे स्विम करना शुरू कर दिया है, आपको दिख रहे होंगे। सो धीरे धीरे जो है ये ठीक हो जाएंगे। अब चलते हैं हमारे ऑस्कर के टैंक की तरफ और उनको दिखाते हैं कि उनको कहाँ शिफ्ट करेंगे हम पूल के आने के बाद। और फ्रेंड्स यहाँ पे रहे हमारे जो ऑस्कर से आपको दिख रहे होंगे, तो इनको जो है हम दूसरे बड़ा जो टैंक है हमारा उसमें डाल देंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है। और इस टैंक में हम रखेंगे गोल्ड फिश या फिर कोई अदर जो नॉन अग्रेसिव फ़िश है, जैसे कि एंजल फिश हो गया हमारे, कलर टेट्रास हो गए हमारे, उस टाइप के फ़िश जो यहाँ पे रखेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो वाटर टेम्परेचर इनका ठीक है, यहाँ से ही आपको महसूस हो रहा है, बट दूसरे टैंक का बिल्कुल गिर चुका है टेम्परेचर। तो चार पांच बेबीज़ की जो है डेथ हो गई है, काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा है, इतने ज़्यादा छोटे छोटे इतने ज़्यादा बड़े हुए थे अब, और ऐसे इनकी डेथ हो रही है यार। पता नहीं किसने हीटर बंद कर दिया था।
सो यार, क्या बोले अब? सो आप यहाँ पे देख सकते हो। और ये डरना जो है शुरू हो गए हैं क्योंकि लाइट मैंने ऑन कर दिया है। तो इसमें आएँगे गोल्ड फ़िश या हमारे आएँगे एंजल फ़िश। सो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि हम इनमें कौन सा फ़िश जो है रखें इनके जाने के बाद, क्योंकि पाँच या छः दिन बाद ये शिफ्ट होने वाले हैं। सो कौन से फ़िश इनके लिए लाएँ हम, आप कमेंट में ज़रूर बता सकते हो। एंजल फ़िश लाएँ या गोल्ड फ़िश लाएँ या फिर कोई और वैरायटी के फ़िश यहाँ पे रखें। आप देख सकते हो टैंक का साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। सो इतना ज़्यादा बड़ा भी नहीं है कि हम काफ़ी ज़्यादा इसमें बड़ा फ़िश रख सकते हैं, बट आप अपना सजेशन दे सकते हो। सो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और बाकी जो मोली फ़िश के जो फ्राइज़ की डेथ हुई है उसका अपडेट मैं आपको कल दूंगा, क्योंकि अभी तो इनका वाटर जो है वो धीरे धीरे गर्म हो रहा है, टाइम लगेगा उसमें, तो मैं उसमें दूसरा हीटर जो है वो भी लगा दूंगा ताकि जल्दी जो है वाटर अपना नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए। सो जितने बच जाएंगे उनके अपडेट मैं आपको कल दिखाऊंगा। बट मुझे लग रहा है क्योंकि सभी ज़िंदा हैं, क्योंकि सभी मूवमेंट कर रहे थे अच्छे से। कई एक दो बीच में थे जिनकी प्रॉपर डेथ हो चुकी थी क्योंकि वो उल्टे पड़े हुए थे, बट देख सकते हैं अभी भी क्या पता ठीक ही हो। सो उनका अपडेट मिलेगा आपको कल। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।